हेलो जोहार दाव पेरी सबके मोई आन्ना तिरकी इम और फर्स ब्लोग है के तो सब तोहरे मन के मोई इस ब्लोग में इस बताए चाहा हो ना कि हमार पुर्वर्जमन केशन काम करत रहे हैं गाउं में और केशन अपन जीवन यापन करत रहे हैं यह के गर्च कर पताई सुखल पताई से के हमरे भात पगायक ले यूज करी लाए ऐसन चुल्हा बनाएके इसने आएक के जलाय जलाय के भातियन पकई लाएकर से गाउं में अधिकतर इसने पकायना जे मन कर बगीचा है और जे मन कर पहाड में घर आए से मन तो काठी यूज क है कि अगर ऐसे चुल्हे में आप लोग बनाओगे लक्ली के चुल्हा या तो फिर वो लगते सूखे पत्ते के साथ में तो यह बर्दन ऐसे काले हो जाते हैं तो ऐसे नहीं होने के लिए राख को पानी में भीगा के ऐसे लेख लगाए जाता है ये बाद में धोने से ये डा नर्टो साग जिसको ऐसे बाद़ारिसे उखाड़के यहां पर सुखाया जाता हैं पाद में मैंने जो दिखाया था ना वो जो उसको उसको सुखा के ऐसे शोप्टके ऊसको गुड़ा के दाता है गाउं में ऐसे पानी खीनिच पे कपड़े दोते हैं बदन दोते हैं अब पानी लेके जाते हैं पीनिच लिए इह केम और गाउं कर छवा मन जे बैर खायक आए हैं और एक जन उपरे चाइड है बैर तो तोरे मन जानबे कर ला इकेक हैना बैर यह हमरे खन इमली तोड़े का ही यह हम लोग इमली तोड़े आए हैं भी उत्ता सारा एक ही बार तोड़ेगी क्या वा यहां पे लड़की लोग भान सुखा रही है और इदर अंटा खेल रही है अपनी दीदी लोग देख के देख क्या सी यह हम लेख प्रभा मुक्ति कहां जा था हमरे गाउं से एक किलो मीटर दूर आहे बजारी जीगे टोटो बजार से यहां जा थी हमरे गाउं कर नहरी के लिकिने खन सुख चाहें अगर यहां पानी देल तो यहां से पटाए के आदमी मन खेटी करें अब सांज होई जा थे सेले सब आदमी मन जे जे बैल बकरी चरायक आए रहें सेमन सब अभी मन के डोराए के लेगा थे घर बटे